आज कल रिष्टे सूर्य मुखी के फूल की तरह हो गए हैं जिदर फायदा दिखता है उसी तरफ घूम जाते हैं ऐसे रिष्टों को त्याग देना ही बहतर है और सांती सांत जिंदगी में जो भी बुरा लगे उसे आप त्याग दो चाहे वो कोई विचार हो कोई कर्म हो या आजकल लोग बड़ी जल्दी ये बात पूछ लेते हैं कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या है दोस्तो बाहर की परेशानियों से नहीं हम अपने अंदर की कमजोरियों से हार जाते हैं इसलिए कभी निंदा से घबरा कर अपने लक्ष को मत छोड़ना क्योंकि लक्ष मिलते ही निंदा करने वालों की आपके प्रती राय बदल जाती है और कभी कोई गलती हो जाए तो याद रखना के गलती करने का कोई सही समय नहीं होता और नहीं उसे सुधारने का कोई समय बुरा होता है किसी ने क्या खूब पूछा जब भगवान हर जगे हैं तो मंदिर क्यों जा लोगों की सोच का क्या है वो तो कंडिशन के हिसाब से बदलती रहती है अगर चाय में मक्खी गिरे तो चाय फेक देते हैं और अगर घी में गिरे तो मक्खी को फेक देते हैं माना कि आप किसी का भाग्य नहीं बदल सकते लेकिन एक अच्छी प्रेड़ना और सला दे कर किसी का मार्गदर्शन जरूर कर सकते हो इसलिए कभी भी मौका मिले तो जीवन में सार्थी बने, स्वार्थी नहीं और याद रखें कुदरत जानबूच कर हमें मुश्किल हालातों में डालती है ताकि हम उन लोगों के चेहरों पे लगे नकाब देख सकें, जिन पर हम आखे बंद करके भरोसा करते थे, जिन लोगों के अभी एक्जाम चल रहे हैं, उनसे बस इतना कहना चाहूंगा, आखों में नींद बहुत है उचित प्रियोग में आते हैं, वरना फिजूल में बोज बढ़ाते हैं, इसलिए अपने दिल की नहीं, अपने दिमाग की सुनिये और याद रखिए कि तूफान में ताश का घर नहीं बनता, रोने से बिगड़ा मुकदर नहीं समरता, दुनिया को जीतने का होसला रखो, एक हार से कोई फखीर नहीं बनता, और एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता, सफलता की पोशाक कभी तैयार नहीं मिलती, इसे बनाने के लिए मेहनत का हुनर होना चाहिए दुनिया में सबसे कीमती गहना इंसान के परिश्रम का होता है और जिंदिगी में सबसे अच्छा साथी इंसान का आत्म विश्वास होता है वीडियो के अंत में बस अतना कहना चाहूंगा किसी के वर्तमान को देखकर उसके भविश्य का मजाक मत बनाना क्योंकि समय में एतनी तागत है कि वो कोईले को भी धीरे में बदल देता है अगर इस वीडियो में कही गई बातों से आप सेहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्म कूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज